नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे आईसी इंजन के महत्वपूर्ण पार्ट PISTON के बारे में। आईसी इंजन के जो पार्ट हैं उसको दो तरह से कैटेगराइज किया जाता है, स्टेशनरी और स्ट्रक्चर फॉर्मिंग कंपोनेंट, मूविंग और मैकेनिज्म फॉर्मिंग कंपोनेंट। जो PISTON एक मूविंग कंपोनेंट होता है, इसलिए यह मूविंग और मैकेनिज्म फॉर्मिंग कंपोनेंट के अंतर्गत आता है। PISTON का मेन कार्य क्या होता है, किस लिए इसका यूज किया जाता है? PISTON का मेन कार्य होता है सिलेंडर का जो कंबशन चैम्बर होता है उसमें जो थ्रस्ट जनरेट होता है एक्सप्लोजन ऑफ गैसेस के कारण, उसे ट्रांसमिट करना होता है CRANKSHAFT तक, और इसे ट्रांसमिट किया जाता है CONNECTING ROD के माध्यम से, क्योंकि PISTON और CRANKSHAFT को कनेक्ट किया जाता है CONNECTING ROD की मदद से। जब भी एक्सप्लोजन ऑफ गैस होगा तो वो PISTON HEAD के ऊपर होगा और जो थ्रस्ट जनरेट होगा उसकी मदद से जो PISTON है वो अप एंड डाउन वो मूव करता है और उस थ्रस्ट को डिलीवर करना होता है CRANKSHAFT तक। तो यह कार्य PISTON के द्वारा किया जाता है। इसके अतिरिक्त जो PISTON है वो एक प्रकार से कैरियर के तरह भी कार्य करता है PISTON RING के लिए, जो यहाँ पर ग्रूव्स में लगे होते हैं। और एक प्रकार से जो CONNECTING ROD का जो स्मॉल एंड होता है, जो CONNECTING ROD का अपर एंड होता है, उसके लिए ये बेरिंग और गाइड का भी काम करता है। अब बात करते हैं कि जो PISTON है इसे कैसे बनाया जाता है। PISTON को बनाने के लिए कास्टिंग प्रोसेस का इस्तेमाल किया जा सकता है, ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस के द्वारा भी इसे बनाया जा सकता है। और PISTON को बनाते समय हमें इसकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं जिन्हें ध्यान में रखना होता है। बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कि PISTON में ये करेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। सबसे पहले जो PISTON है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग इसलिए क्योंकि जो कंबशन चैम्बर है इसमें हाई टेम्परेचर होता है, हैमरिंग इफेक्ट होता है हाई प्रेशर गैसेस का, और लोड का भी फ्लक्चुएशन होता है। तो उन सभी को विदस्टैंड करने के लिए PISTON का स्ट्रॉन्ग होना जरूरी है। उसके बाद जो PISTON है वो लाइट होना चाहिए। अगर PISTON लाइट होगा तो लेस इनर्शिया जनरेट होगा और जो इंजन की जो स्पीड है वो भी ज़्यादा होगी। उसके बाद जो PISTON है वो जब भी कार्य करे बिना नॉइस के करे, साइलेंट ऑपरेशन करना चाहिए। और जो PISTON है जब भी वो सिलेंडर वॉल्स के साथ स्लाइड करता है वो फ्रीली स्लाइड करे बिना किसी रुकावट के। और PISTON और सिलेंडर वॉल के बीच में गैस टाइट सीलिंग होनी आवश्यक है, जिसके लिए हम PISTON का जो अपर पोर्शन है उसमें हम PISTON RING का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो PISTON है उसका Material क्या हो सकता है। PISTON कास्ट आयरन का भी बना हो सकता है, एल्यूमिनियम का भी बना हो सकता है। लेकिन जो एल्यूमिनियम है ये एक्सीलेंट Material है PISTON को बनाने के लिए, क्योंकि एल्यूमिनियम लाइट होता है। और PISTON लो कार्बन स्टील का भी बना हो सकता है, क्योंकि लो कार्बन स्टील थर्मल एक्सपेंशन के लिए मिनिमाइज इफेक्ट प्रदान करता है PISTON और सिलेंडर वॉल्स के बीच में। अब बात करते हैं कि जो PISTON है उसके मेन पार्ट क्या-क्या हो सकते हैं। जैसा कि आपको डायग्राम में नजर आ रहा है, PISTON के जो, जो पार्ट हैं, क्राउन है, लैंड है, रिंग ग्रूव्स हैं, ऑयल ड्रेन होल है, स्कर्ट है, PISTON बोस है, पिन होल है। तो थोड़ा सा विस्तार में जान लेते हैं कि जो PISTON HEAD होता है, जिसे हम क्राउन के नाम से भी जानते हैं, ये टॉप पोर्शन होता है और इसके ऊपर सिलेंडर में कंबशन चैम्बर होता है। उसके बाद का जो पोर्शन है जिसे हम लैंड कहते हैं, लैंड इसमें अगर हम देखें एक प्रकार से जो ग्रूव्स के बीच के ग्रूव्स के साथ का जो पोर्शन होता है उसे हम यहाँ पर लैंड कहते हैं। और दो लैंड के बीच में एक रिंग ग्रूव बना होता है। तो ये वाला जो पोर्शन है, जो अपर पोर्शन है, जो लैंड और रिंग ग्रूव्स का, उसके नीचे का जो पोर्शन है उसे हम स्कर्ट कहते हैं। स्कर्ट बेसिकली जो सिलेंडर वॉल्स में जब भी PISTON स्लाइड करता है तो उसको ये मदद करता है, जैमिंग ना हो PISTON की, उसको ये सिक्योर करता है। और जो प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन हो लुब्रिकेटिंग ऑयल का, उसका भी जो स्कर्ट है वो उसके द्वारा हेल्प की जाती है। उसके बाद है PISTON बोस। ये वाला जो पोर्शन है इसे हम PISTON बोस कहते हैं, क्योंकि PISTON बोस का मेन कार्य होता है जो PISTON पिन होल में हम जो PISTON पिन, जिसे हम रिस्ट पिन या गजन पिन कहते हैं, उसको प्रॉपरली सपोर्ट प्रोवाइड करें, क्योंकि PISTON बोस में ड्रिल करके ही पिन होल बनाया जाता है और इस पिन होल में गजन पिन या PISTON पिन या फिर रिस्ट पिन को इंसर्ट किया जाता है CONNECTING ROD के स्मॉल एंड में। उसके बाद अगर हम बात करें PISTON RING की बात करते हैं, जो PISTON RING यहाँ पर लगे होते हैं, जो रिंग ग्रूव्स होते हैं, जो अपर PISTON RING है उसे COMPRESSION RING कहते हैं, क्योंकि जो COMPRESSION RING का कार्य होता है गैस टाइट सीलिंग प्रोवाइड करना, और जो हाई प्रेशर गैसेज होती हैं क्राउन से ऊपर कंबशन चैम्बर में, उनकी लीकेज को भी प्रिवेंट करना। और जो नीचे यहाँ पर जो लास्ट में रिंग ग्रूव में जो PISTON RING होता है उसे हम ऑयल रिंग कहते हैं, वो भी इफेक्टिव सीलिंग प्रोवाइड करता है। और इसका कार्य होता है कि जो लुब्रिकेटिंग जो ऑयल हम यूज़ करते हैं लुब्रिकेशन पर्पज़ के लिए, उसकी लीकेज को प्रिवेंट करे। और जो ऑयल ड्रेन होल है, यहाँ पर देखें हम, जो लास्ट ग्रूव है इसमें ये बना होता है। ऑयल ड्रेन होल का मेन कार्य होता है कि जो लुब्रिकेटिंग ऑयल है वो PISTON में प्रॉपरली इंसर्ट करे और लुब्रिकेटिंग करने के बाद इस होल के माध्यम से वो सीधा ही CRANKCASE में का जो संप है वहाँ पे उसको ड्रेन आउट कर दे। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया आईसी इंजन का महत्वपूर्ण पार्ट PISTON के बारे में, उसके क्या कार्य हैं, उसकी वर्किंग किस प्रकार से होती है, उसे कैसे मैन्युफैक्चर किया जाता है, उसका Material क्या होता है और उसके अलग-अलग पार्ट कौन से होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।